वालकम बाक टू जागो लहूर जिनाब अब थोड़ी से सहत के हवाले से बात करेंगे और आज चुंके वर्ल्ड किड्नी डे मनाया जा रहा है इसे हवाले से अवेर्नेस हम आपको भी देना चाहेंगे और हमारे पास एक जबदर सा पैनल मौजूद है जो आपको प्रॉपर गाइद भी करेगा हमारे से मौजूद होंगे प्रफेसर ममताज एमेद जो कि युरॉलिजिस्ट है उनको वल्कम करेंगे ताइंक इसके साथ सर्थ डॉक्टर एम शबीर होंगे जो कि माहिरे अम्राज गुर्दा है उनको भी हम वल्कम करेंगे और साथ से हमारी हेल्थ पी वीज पीसद इजाफा हो रहा है अजाफा तो हो रहा है तादाद में और गुर्दो के अमराज भी बेताशा है मौतासाब लेकिन सबसे बढ़कर कि वजुहात क्या हैं कि इतने अमराज होने के बावजूद मरीजों की तादाद भी बढ़ रही है और इस पे कंट्रोल करने कि हमारे पस्पिसिविटीज बेताशाब लेकिन सबसे पहले तो मैं इसकी वजुहात के बारे में आपको बताओं कि ज्यादा गुर्दा खराब होने की वज़ा जो हैं शूगर, बलड प्रेशर, पत्रियां, सोदश और ये जो दर्द की दुआईयां हम ठाती हैं ज्यादा कॉमन वज़ा ये हैं तो मारे में जैसे कि आपने बताया कि 10% हैं तो हमारे मुल्क में तक्रीब दो करोड हैं लेकिन इसमें जो अलार्मिंग बात ये है कि हर साल 2,00,00 के क्रीब ऐसे पेशेंट एड हो जाते हैं जिनका हमें या तो डैलसे से लाज करना पड़ता है या ट् ट्रांस्पलांट जालसेश चाहिए तो जब जयाद़ा डैलसेश इती की दस हजाघर होगी और ट्रांस थाधर मत तो शायद 1,000 भी नहीं हो रहा है तो जब झाल कर ए जозмहात रहे चिए हमें हमारा जो ट्रांस्पलांट प्रोग्राम है जो के दुन्या में ज़दा एड़त उसी हम कहते हैं जो ब्रेन डैथ के बाद रांस प्लांट यो के हमारे मुलक में आलमोस्ट नेगलीजिबल है पूरी ड्वेलब वर्ड में टैन परसंट ये हो रहा है कैड़ार और बाकी सरफ तैन परसंट जो हैं वो रिलेटेड हो एक असजा सर्द गुर्दे के अम्राज बा जा कि आप प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और इसके फिर हम सिंप्टम्स और इलाज की जाने बाएंगे पहले हम क्या क्या अम्राज को डिसकॉस करें इनके अम्राज यह जैसे सोज़श कहलें गॉल भेरोन फराइटस जो डिजीज उसके बाद एक क्यूट किडुनी डिजीज होती है करोडिक डिजीज और फिर गुड़े की पत्रियां गुड़े की डायबिटिक नेफरोपेटियां कहते हैं शूगर की पडिये नेफरोपेटिया यहां इंफेक्शन्स यह ज्यादा है अमराज है तो जो भी प्रॉब्लम होता है चाहे डियादोटिक पेशिंट्स और हाइडिया नहीं है और बाद में फिरम लाज के जाएंगा सबसे इंपॉर्टन बात जो है वर्ल्ड किर्णी डे है तो जो गुर्दा है यह किर्णी है जो गुर्दा जिसम का एहम उजू है जिसका काम जिसम के अंदर बनने वाले जितने भी वेस्ट प्रॉड़क्स होते हैं जिसको कहते हैं के जो जहरीले मादे होते हैं जिसमें मुख उसका जितना भी जिसम के अंदर byproducts होती है ईक्स्ट्रा products होती है उनको जिसम खारिज करते हैं और इनका जिसम के वाहर कुरारच होना इसलिए ज्रूरी है कि आपकी बाड़ी की normal internal environment को maintain रखना पड़ता है अब अगर गुर्दों में कोई भी प्रॉब्लम होता है, किसी भी तरह की बेमारी उनको लाहक होती है तो जो जिसम के अंदर एक सफाई का कुदरती अमल है वो एफेक्ट हो जाता है और उसकी वज़ा से जहरीले मादे जिसम में जमा होने शुरू हो जाते हैं और वो जमा होने के बाद बहुत सारी बेमारीयों का जिसे कहते हैं कि अमल अम्राज वाला हिसाब है कि बहुत सी बेमारीयों को जनम देती है अगर जिसम से पानी निकलता आपके दिल पर प्रेशर आता है दिल बैठ जाता है इसी तरह अगर आपके जिसम के अंदर गुर्दें खराब होते हैं वाइटमन डी नी बने बंता हडियां डी बिमारीयों हो जाती हैं, इसी तरह से आपके जिए बाहत सारी बिमारीयों को जनम देदे ती है अब जो गुर्दों के अमराज जैसे कर सरने कहा कि गुर्दों के अमराज की बहुत सरी वजूहात हैं मेन वजूहात, सरने बतादी यह अब ऑब आजाती खाल utan अलामात और बाद लोग रहते हैं और वह नॉंमल गुजार सकते हैं उसमें कोई नुकसान नहीं होता है अब होता ही है कि जब एक गुर्दा डैमज होता है दूसरा तो काम कर रहा है उसको तो कंपनसेट करता जाता है, बजाहर मुरीज ठीक लग रहा होता है, लेकिन आइसा आइसा उसका गुर्दा खतम हो चुका होता है, जैसे कि सर ने फरमाया कि आप जब हकीमों की द्वाइयां खाएंगे, जब आपको पत्थरी की बिमारी का पहलाज नहीं कराएंगे, मुक्त जिसे में जो बढ़ जाते हैं, उनके बढ़ने से मुरीज को उल्टी आती है, मुरीज का जो सेंसोरियम चेंज हो जाता है, और मुरीज के इलावा मुरीज का पिशाब जो होता है, वो कम, उसकी मिकदार कम हो जाती है, और बहुत सारे उसके प्रॉब्लम साथ उसके इंटर्फेर होना शुरू हो जाती है मसला कि आपके गुर्टे जो हैं उस लेवल पे जाके काम नहीं कर रहे होते हैं को जिसमें बने वाले फासक मादों को खारज कर सके हैं उसके बाद जिसम के अंदर अब की हड़ियों की बिमारीयां भी हो जाती हैं अगर आप कॉल करके हमारे शुका हिस्सा बना चाहते हैं हमारे डॉक्टर से कोई सवाल करना चाहते हैं और आप टीवी स्क्रीन पर रहे है सेजाद काजी सब आपकी जाने बाऊंगी गुर्दों की अमरास के हवाले से बेताहाशा अवेनस देने की कोशिश की जा घुब से जारी है क्या इलाज भी उसी सांप से होरा है पी कैला आई की बात की जाए दीगर एगर हॉस्पिटर्स की बत की जाए एक डेडिकेटटिट सेंटर बनाय के ऐसने अवय कि अभी तक मरीज जो हैं गुर्दों की तादाद में जो अजाफा हो रहें लेकिन जो इदलाज की फिसिलिटीज ने बोस लेवल की नहीं है जी ये बल्के काबले अफसाफ बात है कि परक्स्तान के ना अंदर जो अमरा मेडिकल है दुनिया के अंदर जो इंटर्नेशनल डे जाते हैं उसको लेकिए वो साथ चलता है और जब साल पूरा होता है उसका ौन मना जाता है तो फर वाक आवेरनेस के चैंप में लगा हिए ज एक तो सरकारी हस्पितालों के अंदर राश इतना है कि डॉक्टरों की कमी है और राश ज्यादा है उससे लाज मालजे का मसला होता है दूसरा ये अफसोस है कि परफेसर पर खास तौर पर मैं करूँगा चोटे जो लेवल के असूशियेट एसस्टन उनको काम अधार्टी होती है कि वो अपनी मनमानी करें परफेसर की कोशिश होती है कि वो सरकारी होस्पिटल के अंदर खासकर आउटडोर और अमर्जनसी तो खैर ज्यादा मसला है आउटडोर के अंदर भी वो टाइम ना दे ऐसे मरीज अगर कोई किसी तरीके से पेशन्ट परफेसर तक पहुंचता है सरकारी तक तो वो उसका क चार मीने लगेंगे अब ऐसा करें मेरे परफेसर प्राइवेट हॉस्पिटल में आजाए एक तो अतराज है यह डॉक्टरों को दूर करना चाहिए ऐसे लोग हर शोबे में होते हैं यह नहीं कहता कि डॉक्टरों की है दूसरा जिस तरह आपने पीकलाई की बात की मैं साब कोई कहे कि यह बाज के दोर में यह चीज़ बनी और यह उसका शाकार है अब देखें इन्होंने क्या किया किया कि शेखजाद हॉस्पिटल मुझाब कवर्मेंट के पास आया उसमें किड़नी लीवर ट्रांस्पिटार बड़े अच्छे तरीके से हो रहा है इन्होंने बज में इतने सालों में अब उन्होंने परसो प्रेसली जारी की मैडम ने बयान दिया कि ड़क्टर यासमी राशने जी हमें एक लीवर का जनाब ट्रांस्प्रांट करने में कामयाब हो गया है अगर थोड़े से पैसे दे के मैं तो एक करब भी कह रहा हूं ज्यादा था चाली से पचास करोड़ पे अगर सर्फ शेख्जाद हॉस्पिटल पे लगा देते तो जिस सपीड से वहां पे ट्रांस्प्लांट हो रहा था तो मैं नहीं समझे ता कि जल्दी से इस तरह के अब मैं समय तो प्राइवेट हॉस्पिटल भी ट्रांस्प्लांट नहीं करना चाहते हैं क्योंकि साल बाद उनके पास पेशेंट आना है साल बाद कैसे आता है कि आप ब्लड रिलेशन जो है वह गुर्दा देगा पेशेंट मर रहा है उसको कोई दोस्ट गुर्दा देना कोई दूर का रिष्टेदार देना चाहता है उसको अजाज़त नहीं है कि वह उसको गुर्दा दे और वह जिन्दा रह सके यह जब तक सक्ती खतम नहीं होगी मैं समयता हूं कि यह इसको स्पीड के साथ जिस तरह दो लाख डग्सा बता रहे हैं तो लाख म्रीज बढ़ ज आपकी जाने बाहूंगी लाज का जो एक प्रोसीजर है वो क्या क्या है कि अरली स्टेज पे किस तरह से ट्रीट किया जाता है या अगर खुदाना कासरा क्राइन कोई मामले है तो उस हवाले से क्या किया जाए अल्ली स्टेज पे तो उसकी जो भी वज़ा है गुर्दा फे किया जाए अगर सोदश है इनफेक्शन है तो उसका लाज किया जाए कुछ लोग हमारे मुल्क में ये कुछते वगरा खाते हैं इन को रोका जाए इनिशल स्टेज पे तो ये हैं जब गुर्दे कंप्लीट फेल हो जाते हैं तो फिर उनका लाज ये है कि यहां तो डालेसि की फेसिल्टीज हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा नहीए और जो ट्रांस्प्लांट के वार रुस्यादान है अब हम हमें करना ये है किप्लांट की फेसिल्टीज जो आज से 10 साल पहले ये जो कानून बना है होटा इस ते अगर पहले ट्रांस्प्लांट फर्ज करें प् एक्टव तो यह होना चाहिए था कि हर सरकारी हस्पिताल में उसको फिसिलिटेट करता कि ट्रांस्पलांट हो लेकन उनोंने बजाए फिसिलिटेट करने के उस पे रिकाउटेंट डाली हैं उसमें गेर प्रफेशनल लोग बैठे हुए हैं और कानून इतने सकत हैं कि कोई भी कर ल artifacts इंट के सर्जन प्रवांट करने से गबराता है कि इस प्रवबर करें करते हैं भी कमेछी उसे एंप्रूफ करे कि इसका ट्रांस्प्लांट कर दें तो पिर सर्जन की जुमादारी नहीं होने चाहिए कमेटी बिरोक्रेट्स की है और जुमादारी जो है वो सर्जन की है अगर कल को कोई भी प्राबलम होता है तो सर्जन की है तो मेरा खाला कि हमें इस चीज को इंप्रूव करना चाहिए इससे ही हम इसको काम कर से हैं शबी साथ अर्मला प्राबलम पता है क्या है एक चीज है कि हम कुछ चीजों को ना कानून या उसकी हाइप इतनी क्रियेट कर देते हैं कि हमें लगता है कि पूरे पाकस्तान में सबसे बड़ा जुर्म हो रहा है और गुर्दे की तबदीली का उपरेशन है हकीकत ऐसे नहीं होती नोड़ोट अमेरिका में भी इस वकत लंबी लाइन्स होती हैं ट्रांस्प्लांट कराने के लिए वहां पे तो डिरेक्टर नॉन डिरेक्टर दोनों तरह के डॉनर्स होते हैं जैसे कि सर ने फरमाया प्रॉब्लम ये है कि आपने लोगों को फैसिलिटेट करना है कानून इनसानों के लिए होता है इनसान कानून के लिए नहीं होते तो कानून में आप बड़ी इंटरस्टिंग बात मैं बताओं कि मैं जना आस्पिटल में काम कर रहा हूँ पहले सलीम अक्स्तर साहब थे प् हाफज शिजाज साहब हैं डॉक्टर मजामीले मतलब आपके पास इस वकत एक्सपर्टीज मुझूद हैं बंदे मुझूद हैं फैसिलिटीज मुझूद हैं आपको सर्जिन मुझूद हैं आपको सर्जिन मुझूद हैं आपको सर्जिन मुझूद हैं सिर्फ होटा की जैस hospital में, journal hospital के अंदर सरसी hospital के अंदर है, सेंकडों नहीं, हजारों transplant हो चुके हैं अब तक, तो यह कहना अगर PKLI आके निया transplant कर रहा है ना आप अभी record निकल आकर देख लें, सिर्फ problem क्या हुआ कि आपने अदारों को जैसे नोंने 50 क्रोड का ना, मैं को 50 क्रोड जैदा है, यह एक एक क्रोड रुपया हर hospital को देदें सिर्फ transplant की मद में, पर डेच चार चार ट्रांस्प्लांट होना शुरू हो जाएंगे और इंशाला, क्या यह कहा जा सकता है कि PKLI की वज़ा से बहुत सारे जो इस पर जैसे अपनी और यह एक एक पर यह एक पर यह तो बात बड़ी अडिस्ट रहें ना, यह तो उनको पूछना चाहिए, अरभाबे इक तयार को इसकी करनी चाहिए, शुरूजीस आपने उर्यल्जेश अस्यूजीस आपने ले मेरे उर्युराजिस्ट आशेशालाँक हमेरे ले वाओर यह पास पासिट जो प्रफेसर नजीर साब डॉक्तर और अवर्स नुषान के बना को है αν है, जिसमें से उनको आपके uzys vẫn यह और अर्से भाई हैं तो आपको एक अच्छी खबर दूँ कि LGH में, शेख जयाद में तो आपको पता चल रहा था, LGH में भी स्टार्ट हो चुका है, और बहुत जल्द इन्शाला, not I am talking about the weeks or months, I am talking about the days, within days, दबारा से इसी पाज, युरॉलजी असोसियेशन और प्रोफेसर की, प्रोफेसर सलीम ज अच्छी को आपको एक पानी, मेरे साथ कारें जादर और इसाथ ऐगा है, असले में भाला एक अच्छी को एकि जादा सीजेब का चॉछल गया तर दूपारें जादा पानी पीने के हवाले से भी बहुत बहुत सारी बाते है, प्री च्वाल करते है ये, सुछी के बहुत ज ये एक हमारे मुल्क में बड़ी मिस्कंसेप्शन है, आठ गलास पानी पीएं, दस गलास पानी पीएं, सुबह उटके पानी पीएं, तो अल्हा ने इन्सान के जिसम के अंदर बड़ा एक डेलीकेट और नाजक सिस्टम रखा हुगा, जब भी इनसान को पानी की जरूररदा तो प्यास लग जाती है, अगर प्यास लगे तो आप पानी पीएं, अगर प्यास ना लगे तो आप पानी ना पियां, कुछ भी नह हो मीड की मताबगर ना कम पीना चाहिए ना श्यादा पीनां सिरopes 이상 an temper able discovery जब आपको पिया हम होता है तो जब गरमी यूं का मोसम होता है तो हम чारचार गलास भी पी पी लेती है सर्दियों में हम अकष्य अफ्का हुर्ड़न को कर दू Rings कुछ टार्गेटड ग्रुप्स हैं कुछ मरीज ऐसे हैं जिनमें पत्थरियां बनने का खतरा होता है जिनमें यूरी किसर लेवल जएदा होता है उनके अंदर ये ड्वाइस किया जाता है कि आप आठ गलास यहां दो लीटर से जएदा पानी एक दिन में पीना चाहूंगी कि रही है खाली पीड जो लोग पानी पीते एक सुपवड थीक होता है पानी पीना वीजिविविवस की इसका आप अर्ट गलास यहां बढ़े पीर से पीले आप की जरूरत है पानी जिनमें प्रॉड़ीयों का खतरा होता है वहां पर हम यह जरूर अड़्वाइस करते हैं कि है आट ग्रास या दो लिट्र से ज़िदा पानी पिए और खास दोर पेसे लोग जिनके गुर्फे फेयल हो चुक आप पानी काम पीना हो कई अचर और जिनका दिले का भी मसला होता है ना जिनका गुडर प् ανी करता उनको भी अब एक्तियार से भी हम यही गुजारिश करेंगे के जहां पर टीम प्रॉपर फिसिलिटीज बॉजूद है महां पर इस तरह के मसायल नहीं होने चाहिए और हेल्थ जो है किसी भी कौम के लिए बहुत जरूरी है माश्रा जहें जब तक हेल्दी नहीं होगा तब तक हम आगे की प्लानिंग्स कैसे करेंगे थांक यू बही मच आप सब का जिनाब आप से मिजाज़त लेंगे इंशाला आपसे मारी मुलाकात होगी कल फीदबाक के लिए हमारा फेस्बूक पेज है जाग लहौर का और इनकेस आज कर शो आपने मिस्स किया तो शाम पांच बिचे रात एक बिचे रिपीट भी होगा आपसे मुलाकात होगी कल तब तक के लिए अल्ला हाफिज